क्यों जीना है? ये सबके लिए अलग अलग है कि सबके लिए एक है? क्यों जीना है सबके लिए एक है? मैं किसी ऐसे स्टेट ऑफ़ माइंड को पाना चाहता हूँ, मैं किसी ऐसे स्टेट ऑफ़ माइंड को पाना चाहता हूँ जहाँ मैं भय से मुक्त हो जाऊँ, अभाव से मुक्त हो जाऊँ, संबंध में गिला सिकवा शिकायत से मुक्त हो जाऊँ, और ये समाज भी ऐसे ही हो जाए। क्योंकि दोस्तों, मेरे बेटे की शादी होगी तो लड़की तो किसी समाज से ही आएगी ना। यदि उसमें समझ नहीं है तो घर मुश्किल में आना है। मेरे बेटे में समझ नहीं है, उस बेटी की ज़िंदगी मुश्किल में आना है। इसके लिए ये आवश्यक है समाज में सभी का समझदार होना, समाज में सभी का समझदार होना मेरे एक परिवार के लिए, मेरे एक परिवार के लिए सुख शांति पूर्वक जीने के लिए मेरी आवश्यकता है। किसी के साथ दुर्घटना हुई तो उसने कहा भी मेरी क्या गलती थी, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, मैंने तो कोई ऐसा काम नहीं किया था। दोस्तों, ये धरती एक बड़ा परिवार है, इस पे कोई बाउंड्री नहीं है, जितनी बाउंड्री है हमारी आपकी लगाई हुई है। धरती पे कुछ अच्छा है तो वो हमारे हिस्से में आता है, हमारे देश में कुछ अच्छा है तो वो हमारे हिस्से में आता है। यदि देश में धरती पे कुछ अच्छा है वो मेरे हिस्से में आया है, समस्याएँ क्या मंगल वालों के हिस्से में आएँगी? यदि अच्छा है तो मेरे हिस्से में आ जाए, समस्याएँ हैं तो मंगल के हिस्से में आ जाए, ऐसा नहीं होगा। इसका मतलब है हम जिस समाज में रहते हैं उसमें जो अच्छा है वो भी मेरे हिस्से आया और जो खराब है वो भी मेरे हिस्से आया। जब खराब मेरे हिस्से आया तो उसका एक ही मतलब है कि ये नासमझी टैक्स है, ये नासमझी टैक्स है। कब तक लगेगा? ये किस बात का टैक्स लगा कि हम समझदार नहीं हुए, दूसरों को समझदार नहीं बनाया। कौन कब मेरे बच्चों के साथ मेरे साथ गलती करेगा, इसका कौन परिवार इसका शिकार होगा, क्या इसका कोई मापदंड हो सकता है? एक व्यक्ति की गलत मानसिकता का शिकार कोई भी परिवार कभी भी हो सकता है। इसका मतलब है कि सीधा मतलब है कि मेरे परिवार के सुख शांति पूर्वक जीने के लिए सभी परिवारों का समझदार होना मेरी अनिवार्यता है, मेरी आवश्यकता है, ये समाज सेवा नहीं है। तो दोस्तों, ऐसा बहुत सब कुछ है, हमारे चाहने से दुनिया नहीं चल रही है, दुनिया किसी अपने नियम से चल रही है। वो नियम हमको स्वीकार हो जाएगा तो जो हमने अपनी बाउंड्री बनाई है, मैं, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, है ना, या मैं, मेरा पति, मेरे बच्चे, हमारी प्रॉब्लम इतनी है कि हमने इतने को स्वीकारा है, इतने को हमने अपना माना है, बाकी को हमने पराया माना है।
ये जो बाकी को पराया माना है, ये मेरे दुख का कारण है, क्योंकि रहता तो मैं इसी समाज में हूँ, इसको अपना माने बिना। तो जितनी ताकत के साथ मैं अपने परिवार को संभालता हूँ, जितनी ताकत के साथ मैं अपने परिवार को संभालता हूँ, उतनी ही ताकत के साथ में इस समाज में भी मेरा कंट्रीब्यूशन होगा, क्योंकि जब ये समाज बेहतर होगा तो वो बेहतरी मुझको उपलब्ध होगी। इसलिए सूत्र है, सर्व शुभ में मेरा शुभ समाया है। सर्व शुभ में मेरा शुभ समाया है, ये सूत्र है। सर्व शुभ में इसके अलावा कोई तरीका नहीं है, कुछ भी कर लीजिए। जो सबके लिए अच्छा है, सर्व शुभ में मेरा शुभ समाया है। जो सबके लिए अच्छा है वो ही मेरे लिए अच्छा है। जो मेरे लिए अच्छा है, पता नहीं वो अच्छा है कि नहीं है। क्योंकि दो शब्द हैं, अच्छा लगना, अच्छा लगना और अच्छा होना। क्या फर्क है दोनों में? अच्छा लगना मोमेंट्री है। शुगर वाले को मीठा अच्छा लगता है, पर वो उसके लिए अच्छा है, अच्छा नहीं है। तो जो मुझको अच्छा लगता है वो सही अर्थों में मेरे लिए अच्छा है कि नहीं है, अभी ये तय नहीं हुआ। तो दोस्तों, अच्छा लगना के पीछे दौड़ना है कि अच्छा होना के पीछे दौड़ना है? अच्छा होना के पीछे दौड़ना है। आओ, तो अच्छा लगना ये हमको भटकाता है, परेशान करता है, पटरी से उतारता है। तो अच्छे लगने से प्रभावित होने की जरूरत नहीं है। जो अच्छा है, अच्छा होना में निरंतरता है, अच्छा होना में निरंतरता है, अच्छा लगना में मोमेंट्री है, और कभी-कभी ये ऊपर से अच्छा लगता है, ये अच्छा होता नहीं है, इसकी भी संभावना है। इसका अर्थ ये हुआ, जो सबके लिए अच्छा है वो मेरे लिए भी अच्छा है, इस बात की गारंटी है। लेकिन जो मेरे लिए अच्छा है वो सही में अच्छा है कि नहीं है, इसके बारे में कुछ कह पाना मुश्किल है। दोस्तों, ऐसे यदि हमारी कल्पना का कैनवास बड़ा होगा तो सही अर्थों में हम किसी सही जगह में पहुंचेंगे।